नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide CS चैनल में। तो हम लोग देख रहे हैं कंप्यूटर फंडामेंटल कोर्स। तो जो हमारा पिछले वीडियो लेक्चर था उसमें हम लोगों ने देखा था कि हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है। ये हम लोगों ने बेसिक जो था पहले देख लिया। आज हम लोग देखने वाले हैं कि जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो क्या होता है और ऑपरेटिंग सिस्टम की वजह से हमें क्या क्या बेनिफिट मिलते हैं, क्या क्या उसकी फंक्शनलिटी होती है, उसका क्या, उसका क्या काम होता है। ठीक, तो समझ हम लोग ये देखने वाले हैं आज ये दोनों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है operating system definition. Operating system क्या होता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, इंटरफेस देता है। यहाँ पे लिखा हुआ है, आप पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ ये जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो क्या करता है, हमें इंटरफेस प्रोवाइड कराता है कंप्यूटर को हार्डवेयर और हमारे बीच में। तो जो हमारा कंप्यूटर है उसको यूज़ करने के लिए हमें क्या करता है, एक प्लेटफॉर्म देता है, इंटरफेस देता है, ताकि हम लोग क्या कर सके, कोई भी हार्डवेयर या कुछ भी हम लोग यूज़ कर सके। जैसे हार्ड डिस्क में स्टोरेज यूज़ कर सके, प्रिंटर यूज़ कर सके, माउस, कीबोर्ड, ये सब हम लोग यूज़ कर सकें। इसके लिए क्या करता है, हमें ऑपरेटिंग सिस्टम एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है, या कहें तो एक प्लेटफॉर्म देता है। इंटरफेस मतलब यही है कि दिखाने के लिए, जो देखने के लिए होता है हमारे, उसको इंटरफेस बोलते हैं। मॉनिटर में हमें दिखाता है कि माउस कहाँ जा रहा है, अभी मैं इसको ऐसे ऐसा कर रहा हूँ, तो ये सब दिखा रहा है। ये कौन कराता है, ऑपरेटिंग सिस्टम की वजह से होता है। वो क्या कराता है, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और हम लोगों के बीच में कॉम्बिनेशन बिठा के और अच्छे से अच्छा हमें दिखाने की कोशिश करता है, ताकि हम लोग उसको और अच्छे से यूज़ कर पाएँ। समझ में आया होगा। इसके लिए जैसे यहाँ पे controlling peripheral device, disk driver use करना और हैंडल इनपुट आउटपुट, मतलब यही है कि जो हम लोग कम कीबोर्ड, माउस सब चीज़ हम लोग यूज़ कर पाएँ। इसके लिए हमें क्या करता है, एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है, प्रिंटर यूज़ कर सकें। और कुछ पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम है जैसे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम और विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम। ये क्या है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं कि इंटरफेस प्रोवाइड कराते हैं। विंडोज़ हम लोग यूज़ करते हैं, देखे होंगे आप, विंडोज़ का इंटरफेस अलग होता है। लिनक्स अगर आपने यूज़ करा है उसका अलग होगा। विंडोज़ एक्सपी, विंडोज़ के कई वर्जन है। तो आप जब वर्जन यूज़ करते हैं उसमें आपको कई सारे इंटरफेस इधर उधर दिखते हैं। तो इंटरफेस किसको बोलते हैं, जो हमें दिखाई देता है सामने, जिसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लोग एक्सेस कर पाते हैं। समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। आगे आता है इसका फंक्शंस। ये आपको समझ में आया होगा, अगर नहीं आया तो आप पूछ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आता है फंक्शंस जो है कंप्यूटर, जो हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं उसका क्या क्या काम होता है, उसकी वजह से हमें क्या क्या बेनिफिट मिलता है। तो चलिए देखते हैं। पहला आता है मेमोरी मैनेजमेंट। मेमोरी मैनेजमेंट का मतलब ये है कि जब आप जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका अगर आप यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है कि जो हमारा प्राइमरी मेमोरी है और सेकेंडरी मेमोरी है, उनमें अगर सेकेंडरी मेमोरी में कुछ है तो उसको प्राइमरी मेमोरी में लाना। जैसे मैंने पिछले वीडियो लेक्चर में बताया था कि जो सेकेंडरी मेमोरी होती है उसमें हम लोग पूरा जो ऐप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं वो यहीं पे जाता है। पर जब हम लोग किसी सॉफ्टवेयर या ऐप को डबल क्लिक करके या फिर हम लोग ओपन करते हैं तो ओपन करते ही क्या होता है, वो रैम में आ जाता है, वहाँ से उठ के रैम में आ जाता है। वो कैसे होता है, वो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम करता है कि ये इसलिए है, अब इसको यहाँ पे लेके यूज़ करना है। तो जो सेकेंडरी मेमोरी है उससे प्राइमरी मेमोरी लाना, और ये सब यहाँ पे लिखे हुए हैं बेसिक चीज़ें, ड्रेसिंग करना और सारी चीज़ें। तो ये सब क्या होता है, हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड कराता है मेमोरी मैनेजमेंट। फिर आता है प्रोसेस मैनेजमेंट। प्रोसेस मैनेजमेंट का मतलब ये प्रोसेसर मैनेजमेंट प्रोसेसर मैनेजमेंट का मतलब ये है कि जो आपने एग्जांपल के लिए सॉफ्टवेयर है उसके हिसाब से वो ऑटोमेटिक उसको डिज़ाइन करता है। जैसे कि आपने क्या करा, वीएलसी प्लेयर ओपन करा तो फटाफट वो वीएलसी प्लेयर के लिए उसने एक प्रोसेस करा उसने। फिर उसके बाद आपने क्या करा, एक एमएक्स प्लेयर ओपन करा, उसके लिए भी उसने एक, एक प्रोसेस करा प्रोसेसर जो है, और उसको शेड्यूल करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है शेड्यूलिंग कि आपने पहले सॉफ्टवेयर कौन सा ओपन करा उसको पहले ओपन करना है। फिर उसके बाद आप एम एक्स प्लेयर ओपन करें तो उसको बाद उसको उसके ऊपर ओपन करना है। फिर आपने एक वीडियो रिकॉर्डिंग वाला ऐप ओपन करा, वो वीडियो रिकॉर्डिंग। तो क्या हो रहा है, एक एक के ऊपर आते जा रहे हैं। तो ये कैसे हो रहा है, ये प्रोसेसर द्वारा क्या होता है, इसको डिज़ाइन किया जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो क्या करता है, प्रोसेसर को उसके हिसाब से उसको कमांड देता है कि ये ये पहले ओपन हुआ है, ये बाद में हुआ है। तो क्या करता है, उसको शेड्यूलिंग करने का काम कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक, कभी कभी आपने देखा होगा कि आप जब हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो प्रोसेसर को हैवी सॉफ्टवेयर के लिए कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम पहले से ही उसको थोड़ा वो कर देता है, कहने का मतलब क्वेश्चन या कहें तो भेज देता है, ताकि ये अपने आप को उस टाइप में वो डिज़ाइन कर सके, ताकि जो हाई हाई सॉफ्टवेयर है वो ओपन हो सके। समझ में आ रहा होगा कि जो जैसे सॉफ्टवेयर है, टाइम हो गया, उसको कैसे हम लोगों ने ओपन करा है, कितना मतलब पहले कौन सा ओपन करा तो उसको पहले ओपन करना है, जो बाद में ओपन करा उसको बाद में ओपन करना है। ये सारी जो फंक्शनैलिटी होती है वो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, प्रोसेसर से काम करवाता है। तो क्या होता है, ये प्रोसेसर मैनेजमेंट भी करता है, जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो प्रोसेसर को मैनेज करता है। फिर आता है यहाँ पे डिवाइस मैनेजमेंट। डिवाइस मैनेजमेंट क्या होते हैं, जैसे हम लोग इनपुट आउटपुट डिवाइस यूज़ करते हैं, साउंड यूज़ करते हैं और हेडफोन, माइक, ये सारी चीज़ें हम लोग क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। तो ये इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या करते हैं, इनको कंट्रोलर जो होता है, इनपुट आउटपुट डिवाइस का जो कंट्रोलर होता है वो कंट्रोल करने का काम कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम। कंट्रोलर से क्या काम लेना है, माउस से क्या काम लेना है, जो कीबोर्ड है उससे क्या काम लेना है, जो हमारा वाईफाई नेटवर्क और बाकी चीज़ें देखे होंगे एक ही यूएसबी होता है, पर यूएसबी में जब हम लोग कीबोर्ड यूज़ करते हैं तो कीबोर्ड का काम करता है, माउस यूज़ करते हैं तो माउस का यूज़ करता है। हम लोग कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम लोगों ने माउस यूज़ करा है और वहाँ पे कीबोर्ड ऑटोमेटिक चल रहा है। हम लोग जो चीज़ें यूज़ करते हैं उसी के हिसाब से वो कंट्रोल करता है। तो ये जो डिवाइसेस होते हैं उनको मैनेज करने का काम करता है ऑपरेटिंग सिस्टम। हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा जो हमारे इनपुट आउटपुट डिवाइस है उसको हम लोग कंट्रोल करते हैं। ठीक, यहाँ पे लिखा हुआ है allocate devices in the efficient way. ठीक, तो समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। फिर होता है फाइल मैनेजमेंट। फाइल मैनेजमेंट कैसे होता है? फाइल मैनेजमेंट होता है जैसे आपने एक वीडियो हुआ, वीडियो को आप ओपन करते हैं तो हमेशा वीएलसी प्लेयर में या फिर आपका जो विंडोज़ प्लेयर है उसी में ओपन होता है। वो कभी ऐसे नहीं होता कि आपने वीडियो ओपन करा तो वो एक्सेल में जाके ओपन हुआ, एक्सेल में वीडियो प्ले हो रहा है, ऐसा कभी नहीं हो। या फिर आपने कभी वर्ड फाइल ओपन करा हो तो वर्ड फाइल जो होती है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ओपन होता है, उसको आप कभी ये नहीं देखोगे कि वो वीएलसी प्लेयर में ओपन हो रहा है। तो ये कैसे होता है, वो यहाँ पे जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो काम करता रहता है, वो चेक करता है कि ये जो है तो ये वर्ड फाइल है, इसको हमें वर्ड में ओपन करना है। ये हमारा जो है तो एक्सेल वाली फाइल है इसको एक्सेल में ओपन करना है, ये वीडियो है तो इसको हमें वीडियो प्लेयर में ही ओपन करना है। ये सब कौन करता है, ये हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। समझ में आया होगा। तो फाइल मैनेजमेंट मतलब यही है कि जो भी आपके पास फाइल है या फिर डाटा है उसको कैसे हैंडल करना है, कैसे उससे काम लेना है और कहाँ ओपन करना है, ये सब कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा लिखा हुआ है तो आप पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे आता है यहाँ पे ये सिक्योरिटी। तो सिक्योरिटी का काम कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। देखे होंगे आप कहीं से अगर थर्ड पार्टी ऐप या आप कहीं से कॉपी करके ला रहे हैं, इंस्टॉल कर रहे हैं, तो उससे पहले वहाँ पे जो परमिशन होती है, जो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो क्या होती हैं, हम लोग ओके कर करके वो करते हैं, पर उससे पहले हमें वार्निंग देना और टर्म्स एंड कंडीशन दिखाना, ये सब क्या होता है हमारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम वो करता है। और यहाँ पे अनऑथराइज्ड यूज़ करने से हमें बचाता है। जैसे कुछ कुछ होती हैं, आपने वीडियो डाला है, आप कोई वीडियो जो है दूसरी जगह से कोई डाउनलोड कर ले, आपका जो कंप्यूटर है उसको हैक कर ले, तो ये सब क्या होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। आपने अगर लेटेस्ट वर्जन या फिर कहें तो लेटेस्ट है और आपने लाइसेंस वर्जन लिया है, तो वो क्या होता है कि सारे चीज़ें आपको जो थर्ड पार्टी जो कोई सिस्टम है उसमें डालने से पहले आपको अलर्ट देगा, वायरस आ रहा है उससे पहले आपको अलर्ट मिलेगा। तो ये सारी क्या होती है, सिक्योरिटी पर्पज़ से हमें ऑपरेटिंग सिस्टम सारा फ़ायदा देता है, ताकि हम लोग जो है तो कंप्यूटर जो है अच्छे सिक्योर तरीके से हम लोग यूज़ कर सकें। ठीक, कभी ऐसा नहीं होता कि आपने पासवर्ड डाला है और कोई आके खोल गया और उसको यूज़ करने लग जाए। ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता तो आप होता कि हो सकता है कोई भी आपका फाइल या कुछ भी लेके चला जाए। तो ये सब क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम हमें बेनिफिट देता है। ठीक, फिर आता है यहाँ पे control over system performance. System performance मतलब ये है कि जैसे आप देखे होंगे क्लीनर होता है और जो हमारा सिस्टम होता है विंडोज़ डिफेंडर और ऐसी ऐसी सॉफ्टवेयर है, वो क्या करते हैं हमारा जो ऐप्स है सॉफ्टवेयर उसको क्या होता है क्लीन करते रहते हैं। जैसे हमने दस ऐप यूज़ करा तो दस में से पाँच ऐप जो बैकग्राउंड में चल रहे हैं उनको ऑटोमेटिक वहाँ से हटाता रहता है, ताकि हम लोग जो नए सॉफ्टवेयर ओपन कर रहे हैं उसको क्या करें वो अच्छे से परफॉर्म कर सके। ठीक, आप अगर गेम खेल रहे हैं तो हो सकता है कि आपकी जो वीडियो प्लेयर है और बाकी चीज़ें उसको क्या करता है बंद कर देता है, ताकि जो आप गेम खेल रहे हैं वो और अच्छे से आप परफॉर्म कर सकें, उस गेम को अच्छे से चला सकें। तो ये सब कौन करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। और आप बहुत सारा काम देखे होंगे, आप अगर 2007 डाउनलोड करके रखें तो 2016 डाउनलोड करने में वो मना करेगा कि आपके पास 7 पहले से ही आप 16 डाउनलोड ना करें। तो बहुत सारे जो काम होते हैं वो क्या होता है ऑपरेटिंग सिस्टम कंट्रोल करता है, ताकि हम लोग अच्छे से अच्छा जो हमारा सिस्टम है वो चल सके। तो ये हो गया। फिर आता है यहाँ पे जॉब अकाउंटिंग। जॉब अकाउंटिंग मतलब जैसे मैंने बताया था आपको कि आप पहले कोई ऐप ओपन करें, एग्जांपल के लिए आपने क्या करा, वीडियो प्लेयर ओपन करा, तो क्या करेगा उसको पहले वीडियो प्लेयर ओपन करेगा, फिर आपने एम एस वर्ड ओपन करा उसको वो एम एस Word को ओपन करेगा। कभी ऐसा नहीं होता कि आपने एम एस Word में क्लिक करा और आपका V L C player open हो रहा है, आपने क्रोम ब्राउज़र ओपन करा और खुल रहा है Microsoft Word, ऐसा कभी नहीं होता। तो ये क्या होता है, जॉब अकाउंटिंग मतलब क्या करता है, हमारे जो हमने काम दिए कंप्यूटर को वो वही काम करता है, उसके अलावा और बाकी काम नहीं करता है। तो यहाँ पे keeping tracking time and resource, ये keep tracking of time and resource, ये जो है तो टाइम सारी चीज़ें आपको जो काम करते हैं उसको ट्रैक करता है, आपके काम के हिसाब से उसको मैनेज करता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। फिर आता है एरर डिटेक्शन एंड एड्स। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रोडक्ट डंप्स जो हैं, प्रोडक्शन डंप्स मतलब बेकार चीज़ें आपके पास भेजना वो नहीं होता है। एरर जो अगर कोई प्रॉब्लम आई तो उसको पहले ही मैसेज आ जाता है, आप देखे होंगे विंडोज़ में टोंग करके आता है और आपको लिख के आ जाता है कि अभी एक वायरस आ गया है, आप इसको क्लीन करें, या फिर फाइल डाउनलोड हो चुकी है। तो ये सब क्या होता है कि यहाँ पे हमें जो एरर डिटेक्शन या फिर एड्स जो है ये दिखाता है। ठीक, तो समझ में आया होगा कि जो हमारे पास बहुत सारे जो अनऑथराइज्ड एक्सेस होते हैं उससे पहले हमसे परमिशन माँगता है, और बहुत सारे जो काम होते हैं वो क्या होते हैं हमें ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड करता है। ऐसे एरर की जो प्रॉब्लम होती है, कोई भी प्रॉब्लम आने वाला हमारे कंप्यूटर में, उससे पहले हमें अलर्ट देने काम ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। ठीक, ऑपरेटिंग सिस्टम ना हो, अगर अच्छे से डिज़ाइन नहीं किया गया ऑपरेटिंग सिस्टम तो उसमें क्या होगी, बहुत सारे जो सिक्योरिटी लूप होल्स हैं वो रहेंगे, और क्या होगा कि आप उसको एक्स जो यूज करेंगे तो उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम आएगी, और आपको जो भी फाइल या वीडियो आपने डाउनलोड करके या फिर आपने वीडियो बना के अपने सिस्टम में रखा है वो ऑटोमेटिक फॉर्मेट होता रहेगा, डिलीट हो जाएगा और सिस्टम हैंग करेगा। ये सब क्या होता है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम अगर अच्छे से डिज़ाइन नहीं किया गया तब होता है। तो ये सारा जो बेनिफिट है वो हमें ऑपरेटिंग सिस्टम अच्छा वाला जो होता है वो देता है। ठीक, फिर आता है coordination between other software and users. ठीक, तो सॉफ्टवेयर और यूज़र को अच्छे से मतलब coordination between user and software का मतलब यही है कि जब आप V L C player use करते हैं तो आपको वी एल सी प्लेयर में अच्छे से अच्छा स्पीड मिल सके, वो हो सके, कहने का मतलब साउंड मिल सके। तो इसके लिए वो अच्छे से अच्छा ही जो हमारा प्रोसेसर होता है वो उसको यूज करना, उसको जैसे गेम खेल रहे हैं तो गेम के हिसाब से प्रोसेसर को फंक्शन करना, जिसे मैंने बताया था पहले वीडियो में। तो वो सब क्या करता है, हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो उसको काम कराने के लिए डिज़ाइन करा जाता है, ताकि जो हम लोगों ने सॉफ्टवेयर है और यूज़र जो हम लोग दोनों कंप्यूटर है और हम लोग हैं उसको कंप्यूटर को और अच्छे से यूज़ कर सकें। इसके लिए हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो वो अच्छा काम करता है, कोऑर्डिनेशन करता है। ठीक, समझ में आया होगा। तो ये हो गया, ये लगभग सब मिलते जुलते ही काम है, तो आप कंफ्यूज नहीं होइए, मतलब कंफ्यूज नहीं होइएगा कि ऐसा सब में एक ही चीज़ बता रहे हैं। ये उसका काम ही कुछ ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम का सबके बीच में एक मतलब यूज़र और सॉफ्टवेयर के बीच में जो भी है सब इंटर जो काम हो रहा है, इसलिए हम लोग यूज़र और सॉफ्टवेयर वी एल सी यही सब चल रहा है, क्योंकि हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो काम ही करता है, हमारे और जो सॉफ्टवेयर है उनके बीच में अच्छे से अच्छा इंटरफेस प्रोवाइड कराने का काम करता है या फिर काम करना काम कराता है।
तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक Share Subscribe जरूर करें और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो, कुछ समझ में नहीं आया हो, कुछ सजेशन हो तो आप हमारे WhatsApp, Telegram नंबर या सिग्नल में आप हमें क्वेश्चन कर सकते हैं। और यही स्लाइड अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं जो मैंने यहाँ पे दिखाया है तो आप यहाँ पे हमारा स्लाइड Share का लिंक नीचे दिया हुआ है, तो आप वहाँ पे क्लिक करके और यही स्लाइड आप देख सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।